Brought to you by Physics Wallah.
छिंदवाड़ा नगर निगम भाजपा प्रत्याशी अनंत धुर्वे जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सर, आपका MP Tak पर स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका और MP Tak की पूरी टीम का मैं आभारी हूँ कि आप सब आ, मुझे चाहते हैं और जनता चाहती है और मेरी आवाज़, मेरी बात जनता तक पहुँचाने में आपका जो सहयोग रहा है और जो रहेगा, इसके लिए मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूँ और अभिनंदन भी करता हूँ।
धुर्वे जी, आप नगर निगम में उपायुक्त के पद पर थे, पर लेकिन अब जनता के बीच में चुनाव चुनाव वोट मांग रहे हैं, क्यों ऐसा?
देखिए, मैंने दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी के रूप में छः वर्ष काम किया है नगर पालिका कार्यकाल में, और उसके बाद में वर्ष नवासी से मैं नियमित रूप सेवा में आया और तब से लेके अब तक विभिन्न पदों पर एलडीसी, यूडीसी और लेखापाल, कार्यालय अधीक्षक, विविध अन्य विविध पदों पर मैं, मैंने कार्य कार्य किए हैं। साथ ही वर्ष 2020 में 20 26 जून 2020 में मध्य प्रदेश शासन द्वारा मुझे पदोन्नति प्रदान करते हुए मुख्य नगरपालिका अधिकारी के पद पर पदस्थ किया गया, जो कि सहायक आयुक्त का ही पद होता है। नगरपालिका निगम होने से सहायक आयुक्त के रूप में मध्य प्रदेश शासन ने मुझे नियुक्त किया और मैं अभी विगत दिनों तक कार्यरत रहा। और वर्तमान में चूंकि नगर निकाय चुनाव घोषित हुए हैं, इसमें महापौर प्रत्याशी हमारे वर्ग से यानी अनुसूचित जनजाति वर्ग से आरक्षित होने से मुझे मन में कुछ ऐसी प्रेरणा मिली कि अब तक लोक सेवक के रूप में जो काम किया है मैंने, क्यों ना अब जनसेवक के भांति मैं अपनी सेवाएं प्रदान करूं, जनता की सेवा करूं, लोगों का कल्याण करूं और अपने नगर का विकास करूं। तो मन में इस प्रकार का विचार मेरे आने से मैं इस क्षेत्र में मैंने कदम बढ़ाए हैं।
लेकिन अधिकारी रहते हुए भी तो जनसेवा कर ही रहे थे आप।
निश्चित रूप से अधिकारी जब होता है, कर्मचारी होता है, तो हमारी कुछ बाध्यताएं होती है। बाध्यताएं मतलब हम पूर्ण रूप से अपने विचार या अपने कार्य करने में कुछ कहीं असमर्थता भी होती है, महसूस होती है, मैंने खुद महसूस किया है। किंतु लो-, लोक सेवक में और जनसेवक में यही अंतर होता है कि जनसेवक बनकर हम स्वतंत्र रूप से अपने मन की बात, हमारे मन के विचार या जो अच्छा करना चाहते हैं अपने वरिष्ठ जनों के मार्गदर्शन में खुला, खुले रूप से कर सकते हैं और करवा सकते हैं।
आपसे पहले एक जितेंद्र उइके को यहाँ से टिकट दिया गया था और उसके बाद में फिर आपका नाम आया। कहीं ना कहीं ऐसा असंतुष्ट लोगों को कैसे मनाएंगे आप?
देखिए, ये तो पार्टी संगठन का मामला है, मेरे स्तर से मैंने कोई ऐसा प्रयास नहीं किया, ये तो जनता की मांग है। और मुझे अगर मान लो जनता के माध्यम से और संगठन के माध्यम से प्रत्याशी बनाया गया है तो कुछ ना कुछ मुझ में कुछ पाया गया या कुछ ना कुछ, मैं ये नहीं कहता कि मैं कुछ अच्छा हूँ या जो भी हूँ, लेकिन हमारे संगठन और आम जनता की मांग, मुझे जहाँ तक ज्ञान है या ज्ञात हुआ है कि पूरा इसका सर्वे हुआ। सर्वेक्षण में मेरे नाम पे और हमारे और भी सभी लोगों की मतलब बातें गई हैं। अब क्या गई हैं और मेरे पक्ष में जो भी निर्णय हुआ है ये आपके सामने है।
शहर के विकास के लिए कोई रोड मैप तैयार है आपके पास?
देखिए, हमारे संगठन ने और हमारी भारतीय जनता पार्टी ने जो भी पूर्व में भी कार्य किए हैं, अच्छे अनेक अनेक कार्य किए हैं जो आपके सामने हैं। माननीय प्रधानमंत्री महोदय, माननीय यशस्वी प्रधान मुख्यमंत्री महोदय और हमारे प्रदेश अध्यक्ष महोदय और हमारे जिलाध्यक्ष महोदय, इनके निर्देशन पे हम काम करेंगे। पहले भी काम हुए हैं और भविष्य में भी होते रहेंगे।
कौन कौन से मुद्दे लेकर आप जनता के बीच में जा रहे हैं?
देखिए, जन कल्याणकारी कार्यक्रम शासन चला रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री आवास अभी हाल ही में आपने इसमें देखा है कि विभिन्न प्रकार के गरीब तबके के लोग लाभान्वित हुए हैं और भविष्य में भी होंगे। और भी कर, कई प्रकार की योजनाएं जो शासन की चल रही है, संबल योजना कह लीजिए और अपने ये उज्ज्वला कह लीजिए, और शासन की जो कर, मतलब क्रियान्वित योजनाएं उनको हम आगे बढ़ाएंगे।
क्या चुनौतियां मिल रही हैं कांग्रेस के प्रत्याशी से?
अभी तक तो चुनौतियां मुझे देखने को नहीं मिली और मिलेगी तो मिलेगी मान लो तो हम डटकर मुकाबला करेंगे, डटकर डटकर जवाब देंगे उनको, क्योंकि हम अपने आप में, मुझे जहाँ तक मालूम है और जो अभी मैंने अपने कार्य सेवा काल में मैंने जो महसूस किया है कि शासन की जितनी भी कल्याणकारी योजनाएं हैं वो वास्तव में जनहितकारी हैं और जनता को सीधे उससे लाभ मिलता है। जनता लाभान्वित अगर होती है तो उसका आशीर्वाद भी हमें मिलेगा, ये मुझे पूर्ण विश्वास है।
धन्यवाद सर, आप हमसे बातचीत करने के लिए धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं पवन शर्मा, MP Tak, छिंदवाड़ा।